तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, आज जो मैच होने वाला है शाम को, दिल्ली कैपिटल्स और कोलकाता नाइट राइडर्स का मैच। आज दो मैच हैं। अभी जो दिन में मैच है वो मुंबई इंडियंस और राजस्थान रॉयल्स का है, उसका प्रेडिक्शन हमने कर दिया है। दिल्ली कैपिटल्स और केकेआर का प्रेडिक्शन इस वीडियो में करेंगे। और सबसे पहले चलते हैं और जान लेते हैं कि पॉइंट्स टेबल में इन टीमों का क्या हाल है, ठीक है, क्योंकि ये सब चीज़ें हमें जाननी पड़ेंगी। अगर हमें नॉलेज होगी सब चीज़ की तो हम अच्छी टीम बना पाएंगे, ठीक है, इसीलिए आपको सब कुछ बताया जाता है इस वीडियो में। तो सबसे पहले अगर मैं पॉइंट्स टेबल की बात करूं, और यहाँ पे दिल्ली कैपिटल्स तो ठीक है, बहुत अच्छी चल रही है, थर्ड नंबर पे है। और वहीं केकेआर की बात करें तो वो है फिफ्थ नंबर पे, ठीक है। और आज इन दोनों का मैच है, और अगर मैं इस मैच की बात करूं तो मुझे लगता है कि यहाँ पे दिल्ली कैपिटल्स का पलड़ा भारी है। वो क्यों भारी है? क्योंकि दिल्ली कैपिटल्स पिछले एक दो साल से एक ना मजबूत टीम बन गई है, पहले वाली दिल्ली नहीं रही है अब ये। जो पहले दिल्ली हारा करती थी ना, वो दिल्ली नहीं है। और पहले जो कोलकाता जीता करती थी, अब वो कोलकाता भी नहीं रही। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं कि हम कोलकाता को इग्नोर करें, ठीक है। तो यहाँ पे अब सबसे पहले इनके मैचेस की बात कर लेते हैं, कितने कितने मैच खेल चुकी हैं दोनों टीमें। छः छः मैच दोनों टीमें खेल चुकी हैं। छः में से चार मैच जीती है दिल्ली कैपिटल्स और केकेआर जीती है सिर्फ दो मैच। अब इनके मैच की बात करते हैं दोनों की। हर मैच में हर प्लेयर का, हर बॉलर का क्या परफॉर्मेंस रहा है, वो सब बात इस वीडियो में करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं दिल्ली कैपिटल्स का ये पहला मैच चेन्नई सुपर किंग्स के साथ। यहाँ पे स्कोर कार्ड की अगर हम बात करें तो देखो, अगर दिल्ली कैपिटल्स की बात करें तो shikhar dhawan और पृथ्वी शाह, ये ओपनिंग जोड़ी जो है ना दिल्ली कैपिटल्स की, अभी तक अच्छा परफॉर्म करती आई है। अगर एक मैच में नहीं परफॉर्म हुआ, दो में नहीं हुआ, लेकिन मोस्टली जितने भी मैच हुए हैं shikhar dhawan का बल्ला चला है, ठीक है, और पृथ्वी शाह का भी चला है। तो पहले मैच में ही दोनों का बल्ला चला, पृथ्वी शाह ने 72 रन बना दिए, shikhar dhawan ने 85 रन बना दिए। वहीं कैप्टन साहब 15 रन और मार्कस स्टोइनिस 14 रन। और वहीं दिल्ली के बॉलर्स की बात करें, अगर दिल्ली के बॉलर्स की बात करें, अब तक जो दिल्ली के बॉलर में जो सबसे ज़्यादा विकेट लेता आया है, हर मैच में लेता आया है, वो अवेश खान है एक तो, और एक है अपना कगिसो रबाडा।
तो यहाँ पे क्रिस वॉक्स ने पहले मैच में दो विकेट लिए, अवेश खान ने दो विकेट लिए। अवेश खान ने हर मैच में विकेट लिया है। यहाँ पे रविचंद्रन अश्विन ने विकेट लिया एक, टॉम करन ने यहाँ पे एक विकेट लिया है। तो आप देख सकते हो। अब मैच की बात करते हैं अगले की, जो कोलकाता नाइट राइडर्स का है। और कोलकाता नाइट राइडर्स भी कुछ कम नहीं है, सिर्फ एक बल्लेबाज पे मुझे भरोसा है और एक ही बल्लेबाज कोलकाता का चल रहा है इस टाइम पे, वो है nitish rana. भले ही एक मैच में नहीं हुआ परफॉर्म, दो में नहीं हुआ, लेकिन nitish rana ने रन बनाए हैं, चाहे वो पिछली आईपीएल की बात हो या इस आईपीएल की बात हो। शुभ शुभमन गिल भी इस आईपीएल में इतना बढ़िया परफॉर्म नहीं कर पाए। राहुल त्रिपाठी ने पहले मैच में बनाए 53 रन, उसके बाद बस ऐसे ही 10 15 20 रन बन रहे हैं। तो हमें ऐसे प्लेयर को लेना है जिससे हमें ज़्यादा पॉइंट्स मिले। ऐसे 11 प्लेयर पे फोकस है जिनसे हमें जो पॉइंट्स हैं वो अच्छे मिल जाएं और हमारी टीम बढ़िया बन जाए, और जिससे हम जो एक एक करोड़ का प्राइज़ है Rank 1 का, इसके जीत इसके इसको जीतने के लिए आपको कुछ तो मेहनत करनी पड़ेगी। ठीक है, आप यूँ तुक्के मारोगे और किसी भी प्लेयर को ले लोगे और कुछ भी करोगे तो फिर फिर आप हारोगे ही। ठीक है, तो थोड़ा सा पंद्रह बीस तीस मिनट इस वीडियो को दो, समझो, और जो हम प्रेडिक्शन करके देते हैं वो भी आप अपनी टीम बना के लगा सकते हो। तो यहाँ पे देखो, पहले मैच में कोलकाता ने nitish rana ने यहाँ पे अस्सी रन बनाए। ठीक है, nitish rana को लेना बनता है टीम में, जब टीम बनाएंगे Dream 11 पे दिखाएंगे आपको। अब कोलकाता के बॉलर्स की बात कर लेते हैं। यहाँ पे हरभजन सिंह ने पहला मैच खेला जीरो विकेट, प्रसिद्ध कृष्णा ने दो विकेट लिए, शाकिब अल हसन ने एक विकेट, पैट कमिंस ने एक विकेट, आंद्रे रसल ने एक विकेट। तो यहाँ पे अगर कोई कोलकाता का बॉलर हर मैच में विकेट ले रहा है तो पैट कमिंस तो है ही। पैट कमिंस ने तो रन भी बनाए थे एक मैच में। तो अभी अगले मैच की बात करते हैं दिल्ली कैपिटल्स की। फटाफट से इनके मैच की बात करते हैं और सारे देख लेते हैं हर मैच में किसका क्या परफॉर्मेंस रहा है, फिर टीम बनाते हैं फटाफट। तो यहाँ दिल्ली कैपिटल्स पृथ्वी शाह ने दो रन, shikhar dhawan नौ रन, ठीक है इस मैच में नहीं चले। पंत साहब ने आया 51 रन बनाए कैप्टन साहब ने। और बॉलर्स की बात करें राजस्थान के खिलाफ क्रिस वॉक्स ने फिर दो विकेट लिए, अवेश खान ने पिछले मैच में भी दो विकेट लिए थे, अब तीन विकेट लिए। क्रिस वॉक्स ने पिछले मैच में भी दो विकेट लिए थे, अब दो विकेट लिए।
लेकिन क्रिस वॉक्स का पक्का नहीं है, पहले ही दो मैच खेले हैं, ठीक है। उसके बाद चेंज, एक, एक तो हर टीम में चेंज बहुत हो रहे हैं, ठीक है। तो ये चेंज वाली जो चीज़ है ना, ये आपको जब टॉस होता है ना तब आपको ध्यान रखना पड़ता है कौन सा प्लेयर मैच खेल रहा है, कौन सा बॉलर मैच खेल रहा है या नहीं खेल रहा है। हम तो प्रेडिक्शन आपको बिल्कुल सही करके देंगे, लेकिन अगर हमारे प्रेडिक्शन में भी कोई अगर प्लेयर नहीं खेल रहा है तो आप उसको रिमूव करके इसी ऐसे बॉलर को ले लो जो उसकी जगह खेल रहा है, ठीक है, या ऐसे बैट्समैन को ले लो, क्योंकि चेंज यार टॉस के टाइम ही पता चलते हैं, ऐसे पता नहीं चलते पहले। पहले तो जो प्लेइंग इलेवन है वो भी हम प्रेडिक्ट ही कर सकते हैं कि ये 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 प्लेयर खेल खेलेंगे, लेकिन एक एक आधा चेंज हो ही जाता है। अब कोलकाता इतने मैच हार रही है तो शायद आज कुछ चेंज करेगी कोलकाता, ठीक है। भले ही दिल्ली कैपिटल्स ना करे, दिल्ली कैपिटल्स की जो गाड़ी है वो सही ट्रैक पे चल रही है। तो अवेश खान यहाँ पे मैच ज़रूर खेलें, ठीक है। और कगिसो रबाडा ने भी दो विकेट लिए। रबाडा अहम बॉलर है दिल्ली कैपिटल्स का, तो रबाडा को तो लेंगे टीम में। अब अगले मैच की बात करते हैं। ये दिल्ली कैपिटल्स का दूसरा मैच था। केकेआर का दूसरा मैच हुआ रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के साथ, और यहाँ पे केकेआर हारी। केकेआर की यहाँ पे nitish rana ने अठारह रन, शुभमन गिल ने इक्कीस रन, राहुल त्रिपाठी बीस पच्चीस बीस पच्चीस ऐसे ही चल रहा है। eoin morgan का भी जो है परफॉर्मेंस इतना बढ़िया नहीं रहा है। दिनेश कार्तिक को तो दिनेश कार्तिक का भी परफॉर्मेंस ऐसे ही रहा है। आंद्रे रसल ने यहाँ पे देखो, आंद्रे रसल का क्या है कि ऑलराउंडर है और रन के साथ साथ यहाँ पे आंद्रे रसल विकेट भी ले सकता है मैच में, ठीक है। तो एक अहम ऑलराउंडर हमें जो लेना है, अगर कोलकाता का अहम ऑलराउंडर किसी को माने तो आंद्रे रसल है। बाकी सुनील नारायण की भी बात करेंगे, पहले हम बात करते हैं यहाँ पे कोलकाता के बॉलर्स ने क्या कमाल किया, ये बात कर लेते हैं फटाफट। यहाँ पे हरभजन सिंह ने फिर दूसरा मैच खेला, कोई विकेट नहीं। वरुण चक्रवर्ती ने दो विकेट लिए इस मैच में। पैट कमिंस ने विकेट लिया, प्रसिद्ध कृष्णा ने विकेट लिया। पिछले मैच में भी इन दोनों ने विकेट लिए थे, इस मैच में भी लिए, भले ही एक एक लिया है। तो अब अगले मैच की बात करते हैं फटाफट। दिल्ली कैपिटल्स का ये तीसरा मैच, और यहाँ भी दिल्ली कैपिटल्स ने पंजाब किंग्स को हराया, एक सौ अट्ठानवे रन जो है चेज़ कर लिए।
Prithvi Shaw 32 run, shikhar dhawan, Dhawan साहब यहाँ पे 92 रन बना के, तो धवन साहब का बल्ला खूब चल रहा है। अगर दाव लगाना है तो धवन साहब को कैप्टन भी बना सकते हैं एक टीम में, ठीक है, बिल्कुल धवन साहब पूरे फॉर्म में है। और यहाँ पे Steven Smith 9 run, Rishabh Pant 15 run, Marcus Stoinis 27 run, ठीक है, ये इनका दिल्ली का परफॉर्मेंस था इस मैच में। अब विकेट्स की बात करें, दिल्ली के बॉलर्स ने इसमें भी क्रिस वॉक्स ने एक विकेट लिया है, पिछले मैच में भी लिया था, मेरी वाला ने एक विकेट लिया और रबाडा ने एक विकेट लिया, अवेश खान ने विकेट लिया। आपने ये चीज़ नोटिस की, रबाडा, अवेश खान, क्रिस वॉक्स, ये तीन बॉलर हर मैच में विकेट ले रहे हैं। अगर क्रिस वॉक्स अगर खेलते हैं मैच तो शायद, बट मुझे नहीं लगता कि क्रिस वॉक्स ने पहले ही तीन मैच खेले हैं, तीन चार जो भी, उसके बाद तो नहीं दिखे दिल्ली की टीम में। बट देखते हैं अगला मैच, कोलकाता का अगला मैच। देखो हार जीत से हमें कोई मतलब नहीं है, कोई टीम हारे कोई टीम जीते, हमें तो अपने ग्यारह प्लेयर्स से मतलब है। जो हम टीम बना रहे हैं हमें अपनी टीम से मतलब है, ठीक है। अब देखो दोनों टीम में बैट्समैन भी चलेंगे, बैट्समैन भी रन बनाएंगे, बॉलर्स भी विकेट लेंगे, ऑलराउंडर भी विकेट और रन बना सकते हैं। तो हमें तो एक परफेक्ट टीम बनानी है बस, ठीक है। वही परफेक्ट टीम हम आपको बना के देंगे और उसी टीम के साथ अगर आप जाना चाहते हो तो जा सकते हो, क्योंकि हमारा प्रेडिक्शन बिल्कुल पूरा रिसर्च करके हम प्रेडिक्ट करते हैं, कोई यूँ नहीं कि टीम बना दी और बना के वीडियो बना के दिखा दी, ठीक है, ऐसे नहीं है। तो यहाँ पे आपको पूरी चीज़ समझाई जाती है और अगर आप समझोगे ना तो खुद ही अच्छी टीम आप खुद भी बना सकते हो, ठीक है। यहाँ यहाँ किसी का बल्ला नहीं चला, nitish rana का भी नहीं चला, शुभमन गिल का भी नहीं चला, त्रिपाठी का भी नहीं चला। बल्ला चला तो देखो दिनेश कार्तिक का चल गया, बाई चांस दिनेश कार्तिक का हर मैच में नहीं चलता है बल्ला। और आंद्रे रसल मैंने कहा था अहम ऑलराउंडर है, यहाँ पे रन भी बनाए 54। पैट कमिंस बॉलर, इन दोनों ने देखो रन भी ना रन भी बनाए इस मैच में और विकेट भी ली होगी। मैंने कहा था ना पैट कमिंस ने एक एक मैच में रन भी बनाए और विकेट भी लिया है। अब देख मैं आपको विकेट दिखाता हूँ। पैट कमिंस ने तो विकेट नहीं लिया लेकिन बल्ले से कमाल दिखाया, ठीक है, सबसे ज़्यादा रन बनाए। या आंद्रे रसल ने एक विकेट भी लिया। अब जिस इस जिस आ, क्या बोलते हैं, जिसने भी आंद्रे रसल को टीम में लिया होगा वो फ़ायदे में। अगर आंद्रे रसल को कैप्टन या वाइस कैप्टन जिन लोगों ने बनाया वो डबल फ़ायदे में, क्योंकि यहाँ पे कोई नहीं चला। आंद्रे रसल ने 54 रन बनाए और साथ में एक विकेट लिया, ठीक है।
तो सौ हंड्रेड प्लस पॉइंट्स तो आंद्रे रसल के हो गए, और अगर कैप्टन बनाते हो तो टू हंड्रेड प्लस भी आपके पॉइंट्स हो सकते हैं। वाइस कैप्टन बनाते हो डेढ़ सौ प्लस पॉइंट्स भी हो सकते हैं सिर्फ एक प्लेयर के, समझे आप। तो ये होता है मैच, और मैच का कोई भी प्लेयर चल सकता है, कुछ भी हो सकता है मैच में, ठीक है। तो हर एंगल से सोच के प्रेडिक्शन करना चाहिए। अब यहाँ हम दिल्ली कैपिटल्स के मैच की बात करेंगे, लेकिन यहाँ पे केकेआर का ये चौथा मैच होगा। nitish rana 22 run, Tripathi 36 run, Shubman Gill का तो मैं कह रहा हूँ बल्ला चल ही नहीं रहा है इस बार। Sunil Narine 6 run, Eoin Morgan 0 run, Dinesh Karthik 25 run. Tripathi और nitish rana अगर कोई रन बना रहा है तो, इतने ज़्यादा तो कोई भी नहीं बना रहा, बट केकेआर की टीम इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दे पाई है अभी तक सिक्स मैच में। nitish rana का थोड़ा सा चला है पल्ला, लेकिन परफॉर्मेंस केकेआर का अगर बढ़िया होता तो मैच भी जीत जाती। खैर मैच से हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ वरुण चक्रवर्ती ने दो विकेट लिए, शिवम मावी ने एक विकेट लिया, प्रसिद्ध कृष्णा ने एक विकेट लिया। अब प्रसिद्ध कृष्णा की बात करते हैं हम यहाँ पे ना, देखो बॉलर है केकेआर का, लेकिन ये बंदा हर मैच में विकेट भी ले रहा है, एक दो एक दो ऐसे विकेट ले रहा है। अगर ये बंदा दो तीन विकेट ले लेता है तो चलो टीम बनाएंगे, वो तो जो चार टीम हम बनाएंगे उसमें इसको भी जगह मिलेगी। ये दिल्ली कैपिटल्स का तीसरा या चौथा मैच होगा जो भी, इसमें सुपर ओवर वाला मैच हुआ था। और यहाँ पे आप देखो कि पृथ्वी शाह ने 53 रन बनाया, shikhar dhawan ने 28, rishabh pant ने 37, स्टीवन स्मिथ ने 34। तो ये जो चार प्लेयर अब आ गए ना इस मैच में, अब ये चार की जोड़ी आगे के मैच भी खेल रही है, और मुझे लगता है आज के मैच में भी यही चार जोड़ी चलने वाली हैं, ये जो चार प्लेयर हैं दिल्ली के। और विकेट की बात करें, देखो अक्षर पटेल ने इस मैच में दो विकेट लिए, अवेश खान ने तीन विकेट। अवेश खान तो हर मैच में विकेट ले रहा है। बाकी अक्षर पटेल, अक्षर पटेल हमने जब पिछला मैच हुआ था दिल्ली का तो उसको अक्षर पटेल को टीम में लिया था। तो जो हमारा प्रेडिक्शन होता है वो तकरीबन तकरीबन कई हद तक बिल्कुल सही होता है, ठीक है। देखो हम भी प्रेडिक्ट ही करते हैं, कोई हमें पता तो होता नहीं है कि ऐसा ऐसा होगा, ठीक है। तो प्रेडिक्शन हम बिल्कुल सोच समझ के करते हैं कि मैच का रुख अगर ऐसा होता है तो कैसी टीम होनी चाहिए, ऐसा होता है तो ऐसी टीम होनी चाहिए। अगर जल्दी विकेट्स गिर जाते हैं तो उस हिसाब से टीम बनाई जाती है। अगर कोई विकेट शुरू में गिरता ही नहीं है, ओपनर्स ही लंबा मैच खींच के ले जाते हैं। अब जैसे चेन्नई के ओपनर्स कल विकेट ही नहीं गिरा, पिछले मैच में भी नहीं गिरा था, सौ रन के बाद एक विकेट गिरता है, ठीक है। तो हर एंगल से सोचा जाता है मैच मैच का रुख क्या हो सकता है, ठीक है, तभी टीम बनाई जाती है सोच समझ के। तो अब अगले मैच की बात करते हैं। यहाँ पे केकेआर का ये है चौथा मैच होगा केकेआर का। यहाँ भी शुभमन गिल का बल्ला नहीं चला, nitish rana जीरो रन, त्रिपाठी का बल्ला जरूर चल गया, बीस तीस चालीस रन ऐसे हर मैच में बन रहे हैं त्रिपाठी के बल्ले से। eoin morgan ने भी यहाँ बनाए forty seven run, Andre Russell दस रन, दिनेश कार्तिक बारह रन। बॉलर्स की बात करें, शिवम मावी एक विकेट, पैट कमिंस दो, सुनील नारायण दो विकेट, प्रसिद्ध कृष्णा ने तीन विकेट लिए। तो प्रसिद्ध कृष्णा की यहाँ पे बात हो रही थी, वरुण चक्रवर्ती ने भी यहाँ पे एक विकेट लिया है और प्रसिद्ध कृष्णा ने तीन विकेट ले लिए यहाँ पे। तो हर मैच में प्रसिद्ध कृष्णा विकेट ले रहा है। तो अगले मैच की बात करते हैं, फटाफट से फिर टीम बनाए। तो यहाँ पे भी पूरे छः छः मैच हो चुके हैं और आज जो ये मैच है दिल्ली कैपिटल्स और कोलकाता नाइट राइडर्स का, इसकी टीम बनाएंगे। मोटेरा में ये मैच होगा, ठीक है। तो चलिए चलते हैं Dream 11 में, फटाफट से बना लेते हैं टीम। तो यहाँ पे देखो विकेट कीपिंग की बात करते हैं पहले। यहाँ पे हमें दो ऑप्शन मिल रहे हैं। सिंपल सा सिंपल सी बात है, अगर मैं आपको कहूँ दिनेश कार्तिक को टीम में मत लेना, ठीक है। यहाँ पे पंत साहब को ही लेंगे अगर दिल्ली का अपर लोड अपर ऑर्डर है वो नहीं चलता है। देखो पंत साहब देखो बढ़िया चल रहे हैं, ठीक है, भले ही बैटिंग नहीं आती पर एक मैच में रन बनाए हैं फिफ्टी प्लस, ठीक है। तो अगर पंत और दिनेश कार्तिक की बात करें तो यहाँ पे पंत को लेना ठीक होगा। आप rishabh pant को यहाँ पे ले सकते हो एज ए विकेट कीपर और बैट्समैन, क्योंकि दिनेश कार्तिक का बल्ला नहीं चल रहा है। यहाँ पे हम shikhar dhawan को भी लेंगे, दिल्ली के दो हमारे पास हो गए। अगर यहाँ पे अब बात करते हैं कोलकाता नाइट राइडर्स की, देखो राहुल त्रिपाठी ने यहाँ पे रन बनाए हैं। अगर आप राहुल त्रिपाठी को इस टीम में लेना चाहते हो तो ले सकते हो, ठीक है। भले ही अगर शुभमन गिल जल्दी आउट हो जाता है और nitish rana और ये राहुल त्रिपाठी की जोड़ी लंबा खेल जाती है तो हमारा जो प्रेडिक्शन है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे सिर्फ ये एक टीम है, आपको टेलीग्राम पे चार टीम मिलेंगी इसकी। तो जब भी आप, पहले हम आपको ये टीम बना के दिखाएंगे, फिर आपको जो चार टीम का प्रेडिक्शन है वो आपको, जो चार टीम है वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएंगी, उसको ज्वाइन कर सकते हो आप चैनल को। यहाँ पे हम राहुल त्रिपाठी को लेंगे, ठीक है, राहुल त्रिपाठी को हम यहाँ पे लेंगे और nitish rana को लेंगे। अब आप सोच रहे होंगे हमने पृथ्वी शाह को तो लिया ही नहीं। ठीक है, पृथ्वी शाह को हमने नहीं लिया। मान लो पृथ्वी शाह जल्दी विकेट निकल जाता है पृथ्वी शाह का, तो फिर shikhar dhawan के बाद जो आएंगे शिमरोन हिटमेयर, हिटमेयर को भी नहीं लेंगे हम, अगर उसका भी विकेट निकल जाता है तो पंत साहब आएंगे। और अगर इन दोनों की जोड़ी थोड़ा मैच खींच लेती है तो उस हिसाब से टीम बनाई जा रही है ये वाली। और बाकी टीम में पृथ्वी शाह को जगह मिलेगी, ठीक है, ये सिर्फ एक टीम है। तो यहाँ पे ये जो बैट्समैन है हमने ले लिए, shikhar dhawan, nitish rana, राहुल त्रिपाठी। और यहाँ पे ऑलराउंडर भी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अब हम यहाँ पे सुनील नारायण को लें या आंद्रे रसल को लें, इस, इसका डिसीजन हम थोड़ा रुक के लेंगे। मार्कस स्टोइनिस और अक्षर पटेल। अक्षर पटेल ने पिछले मैच में विकेट लिए। मार्कस स्टोइनिस ना रन बन रहे हैं। पिछले आईपीएल में मार्कस स्टोइनिस के जलवे थे, लेकिन लेकिन इस आईपीएल में नहीं है अभी तक। तो इस इसका मतलब ये भी नहीं है कि जलवा हो नहीं सकता, जलवा हो भी सकता है, बट मार्कस स्टोइनिस को इस टीम में जगह नहीं देंगे। अगले मैच की, अगले टीम की देखेंगे, लेकिन इसमें नहीं। यहाँ पैट कमिंस को हम लेंगे, कगिसो रबाडा को हम यहाँ पे लेंगे। बॉलिंग सेक्शन का पहले बात कर लेते हैं। ईशांत शर्मा ने भी मैच खेला था पिछला, ईशांत शर्मा को नहीं लेंगे। अमित मिश्रा को भी एक दो विकेट मिले ही हैं, एक मैच में तीन विकेट, पता नहीं चार विकेट भी मिले थे अमित मिश्रा को। तो देखो स्पिनर यहाँ पे दो हैं दिल्ली के पास, अमित मिश्रा और प्रसिद्ध कृष्णा को लेंगे हम, बिल्कुल लेंगे। अवेश खान कहाँ है? अवेश खान को भी जगह मिलनी चाहिए भैया टीम में, क्योंकि कई बार बॉलर्स ही मैच निकाल ले जाते हैं दोनों तरफ से। अवेश खान, बिल्कुल अवेश खान का परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया रहा है दिल्ली की तरफ से। चार बॉलर हो गए हमारे पास, एक बॉलर हमें और लेना पड़ेगा। कोलकाता का एक बॉलर हो गया Pat Cummins, fast bowling, Kagiso Rabada, ठीक है। इसके बाद हमारे पास अवेश खान हो गया। अवेश खान दिल्ली कैपिटल्स के ये दो अहम बॉलर हमारे पास हो गए, प्रसिद्ध कृष्णा और पैट कमिंस भी हो गए। कोलकाता के और बॉलर्स कौन है? वरुण चक्रवर्ती को नहीं लेंगे, शिवम माविक को भी नहीं लेंगे। यहाँ पे हम ऑलराउंडर लेंगे तीन, आंद्रे रसल को यहाँ पे ऑलराउंडर लेंगे हम, यहाँ पे अक्षर पटेल को लेंगे। अब यहाँ पे देखो मार्कस स्टोइनिस और सुनील नारायण को तो हम इस टीम में नहीं ले रहे हैं, ठीक है। तो हम इस इन दोनों की जगह यहाँ पे पृथ्वी शाह को जगह देंगे। अगर पृथ्वी शाह के बल्ले से रन निकल जाते हैं। पहले हम सोच रहे थे इस टीम में पृथ्वी शाह को नहीं लेंगे, लेकिन अब जगह बन गई है। तो ये हमारी जो टीम बनी है आपको मैं एक बार दिखा देता हूँ। पहले कैप्टन और वाइस कैप्टन बना लेते हैं फटाफट। यहाँ पे देखो सबसे पहले विकेट कीपिंग की बात करें तो rishabh pant को है लिया है दिल्ली कैपिटल्स, shikhar dhawan को लिया है बैट्समैन, चार बैट्समैन लिए हैं, पृथ्वी शाह को लिया है, राहुल त्रिपाठी और nitish rana को लिया है, दो ऑलराउंडर ही लिए हैं, अक्षर पटेल को लिया है, आंद्रे रसल को लिया है, ठीक है। और ये जो बॉलर लिए हैं सारे विकेट विकेट टेकिंग बॉलर्स हैं, हर मैच में विकेट मिली है इनको। और यहाँ पे अगर किसी एक बॉलर को कैप्टन या वाइस कैप्टन, मेरे को लगता घाटे का सौदा होगा, ठीक है। तो अब अगर कैप्टन की बात करें तो मैं यहाँ पे ना कैप्टन अवेश खान को बना रहा हूँ। अब आप सोच रहे हो बॉलर को कैप्टन बना दिया, तो भैया अगर ये बंदा तीन दो तीन विकेट भी ले लेता है ना, तो 200 प्लस पॉइंट्स हो जाएंगे आपके सिर्फ अवेश अवेश खान के, ठीक है। और अगर ये तीन बैट्समैन को आउट कर देता है जो हमने नहीं लिए या जो हमने लिए हैं, वो भी अगर कुछ रन बनाकर आउट होते हैं और इसी यही बॉलर आउट करता है, तो उन उन बैट्समैन ने जो रन बनाए उसके पॉइंट्स तो हमें मिलेंगे वो, और जो विकेट ली वो भी हमारे बॉलर ने ले ली जिसको हमने कैप्टन बना रखा है, तो हो गया ना पॉइंट्स। और यहाँ वाइस कैप्टन एक बैट्समैन या ऑलराउंडर को बनाएंगे। इसमें इसमें वाइस कैप्टन हम बना रहे हैं shikhar dhawan को। अब मैं आपको टीम प्रीव्यू दिखा देता हूँ फटाफट। ये है पहली टीम, rishabh pant इसमें as a wicket keeper, shikhar dhawan, nitish rana, Rahul Tripathi, Prithvi Shaw, ये चार अहम बैट्समैन हैं दोनों टीमों के। और पंत साहब तो हैं यहाँ पे, पंत साहब अगर कैच विकेट कीपर हैं तो कैच वैच भी लेंगे, उनके पॉइंट्स भी जुड़ेंगे हमारे पास, रन बनाएंगे वो पॉइंट्स भी जुड़ेंगे, स्टंपिंग जो भी है विकेट कीपर के पॉइंट्स तो आपको पता ही होगा। आंद्रे रसल और अक्षर पटेल को ले लिया है, दोनों ऑलराउंडर। दो बॉलर हमने लिए हैं कोलकाता के, दो हमने लिए हैं दिल्ली के। तो ये मेरे को एक तरफा ही मैच लग रहा है, दिल्ली की तरफ जाता हुआ, इसलिए मैंने दिल्ली के ही shikhar dhawan को वाइस कैप्टन बनाया और अवेश खान को कैप्टन बनाया है। इसके अलावा बाकी की टीम्स आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगी, नीचे आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, नहीं तो kuch new for you आप सर्च करके ज्वाइन कर सकते हो। तो बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट मैच की प्रेडिक्शन वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।